आज हम लोग पढ़ेंगे dividing a decimal by numbers like 10, 100 and 1000 and they're multiples ठीक है? तो देखो सबसे पहले हमें कैसे किसी decimal fraction को ठीक है? 10 से, 100 से, 1000 से कैसे 10,000 से multiply करना होता है और जो की बहुत ही easy होता है देखो जैसे हम लोग मालो ये है तो 75.8 को 10 से divide करना है ठीक है? तो 75.8 को 10 से divide करना है तो क्या हम ऐसे करेंगे? नहीं, है ना? हम लोग इस तरीके से एतना लंबा सा process नहीं करेंगे इस तरीके से नहीं करेंगे करना क्या है? जैसे कि हम आपको multiply के case में बताते Suppose, जैसे 75.8 को अगर multiply करना होता हमें 10 से ठीक है multiply ये क्या है multiply अगर multiply करना होता तो देखते number of zeros यहां कितना 0 एक 0 तो हम क्या करते है multiply के case में ये decimal उठकर एक digit के बाद लगता यानि यहां लगता तो answer आता कुछ इस तरीके से ठीक है लेकिन हम divide पर रहे न ध्यान से सुनना multiply की case में ये decimal उठकर आगे लगता है ठीक है ये decimal उठकर आगे लगता है जितना 0 होगा उतना digit आगे लग जाएगा ठीक है लेकिन divide की case में क्या होता है न जैसे 75.8 है divided by 10 है तो देखो यहां पर कितने 0 10 से यहां देखेंगे हम लोग कितने 0 है 10 divide है ठीक है तो divide की case में ये decimal उठकर आगे एक digit जाएगा यहां पीछे जाएगा ठीक है divide की case में क्या होगा जितने 0 होगे ठीक है तो उतना digit आगे ये decimal उठकर चला जाएगा तो ये decimal उठकर यहां गया तो answer क्या होगा 7.58 ओके clear multiply की case में ये decimal उठकर आगे जाता है जितने 0 होगे divide की case में ये पीछे जाता है जितने 0 होगे ठीक है अब मान लो जैसे 75.8 into 100 75.8 into 100 तो tell me how many 0s are here 1, 2 there are 2 0s कितने 0? 2 तो देखो ये जो decimal है न वो 2 digit आएके जाएगा 1, 2 यानि answer होगा 0.758 यहां से decimal हटकर यहां गया है यह मत करना कि यहां पे बीच में decimal लगा देना ये जो आगे आए न decimal यही decimal उठकर आगे चला आया है ठीक है फिर ये वाला देखो 75.8 divided by 1000 75.8 divided by 1000 how many 0s आए है 1, 2, 3 तो यह जो decimal है न वो 3 digit आगे जाएगा 1, 2 अब बोलोगे तीसरा तो है नहीं तो हम लोग अपने से 0 लगाकर एक digit घट रहाता देखो यहाँ तीन 0s है है न तो decimal तो आगे जाएगा एक digit होगा दो डिजिट होगा तीसरा डिजिट तो है नहीं तो अपने से हम लोग 0 लगाएगे फिर decimal देगे तो final answer होगा 0.0758 और भी कुछ questions हम लोग देख सकते हैं like हो question आपका 7 7.125 5 divided by 1000 यह हो तो बड़ा easy सा यहाँ पर देखो कितने 0s है sorry how many 0s है है 1,2,3 but here only one digit तो अपने से एक ही digit है तो 1,0 और 1,0 और क्योंकि 2 digit घट रहा था तो हमने क्या किया 2 digit अपने से लगा कर decimal दिया ठीक है this is what the answer और भी देख सकते हैं हम लोग एक और question ले सकते है suppose हमारा question है 4,4200.8 divided by 1000 तो tell me how many 0s are here 1,2,3 तो यहाँ देखो यह decimal ना 3 digit आगे चला जागा 1,2,3 यहाँ पर आ जाएगा है ना तो final answer होगा 4.2008 clear है यह हो गया हमारा solution कैसे हम किसी भी decimal number को ठीक है decimal fraction को कैसे 10 से 100 से 1000 से divide करेंगे जब भी ऐसा है तो इस तरीके से लंबे process से नहीं जाएंगे ठीक है जितना zeros है वो count कर लो और उतने digit आग back जाओ ठीक है अगर digit घट जाए जैसे यहाँ पे घट गया था 3-0 था लेकिन यहाँ एक ही डिजिट था दो डिजिट घट रहा तो अपने से 2-0 पुट करके बनातेंगे ठीक है अगर अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लेस सब्सक्राइब इत तक यू